हाय एवरीवन, मैं सतीश कुमार और स्वागत है फिर से अपने यूट्यूब चैनल Aaj Ka Demo में। आज हम आपके लिए डेमो करने वाले हैं Samsung के 2024 के 501 लीटर के convertible 5 in 1 refrigerator की, जिसके अंदर आपको मिलता है बिल्ट इन Water Dispenser। तो Samsung ने इसके अंदर क्या क्या नए फीचर्स दिए हैं, हर एक चीज़ की हम बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इसका जो परचेज लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां पर आपको इसका प्राइस अभी मिलने वाला है सतासठ हज़ार चार सौ रुपये, यानी कि sixty seven thousand four hundred rupees का ये refrigerator अभी आपको मिल जाएगा। इसका जो परचेज लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया। अगर आपको ये refrigerator अच्छा लगता है तो रिक्वेस्ट है आपसे कि वहीं से आप इसको परचेज करें, इससे हमारे चैनल की भी थोड़ी बहुत हेल्प हो जाती है। इसी के साथ वीडियो में अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और कमेंट्स में आपको वीडियोस कैसे लगते हैं। तो जल्दी से नजर डालते हैं इसकी फर्स्ट लुक पे। तो स्टार्ट करते हैं इसके डिज़ाइन से। डिज़ाइन की अगर हम बात करें तो सामने से जो पूरा refrigerator है वो स्टेनलेस स्टील लुक्स के साथ आता है, जिसका कलर है सिल्वर कलर आपको देखने को मिलने वाला है। सामने की तरफ यहाँ पे आपको इसका कंट्रोल पैनल मिलने वाला है, जहाँ से आप इस refrigerator को पूरा कंट्रोल कर सकते हो, इसको टेम्परेचर को और इसके जो convertible one, five in one modes हैं उनको आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हो, जिसकी मैंने डिटेल्स में बात भी करी है। यहाँ पे आपको इसकी मिलने वाली है सारी ब्रांडिंग्स, जहाँ पे आपको यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इस यहाँ पे है इसका मॉडल नंबर जो है RT54C655SSL, जो कि 2024 का बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है। स्टार रेटिंग भी आप इसकी चेक कर सकते हैं, दिसंबर 2024 तक है। एनुअल एनर्जी, एनर्जी कंजप्शन है इसकी 347 यूनिट पर ईयर। नीचे की तरफ यहाँ पे आपको ये लॉक मिलने वाला है और यहीं पे आपको मिलने वाला है इजी एक्सेस डिस्पेंसर, जहाँ से आप बाहर से ही ठंडा पानी निकाल सकते हैं। काफ़ी दिखने में ये स्मूथ है और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है। इसको आप नीचे से यहाँ से लॉक एंड अनलॉक भी कर सकते हो इस तरह से। देखिए ये लॉक हो गया, अभी आपका काम नहीं करेगा, और ये अनलॉक हो गया, अभी आपका काम करेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको बड़े से ये हैंडल मिलने वाले हैं। अंदर की तरफ अगर हम चलें तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिलने वाला है। ये है इसका फ्रीज़र बॉक्स, जहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता है, और नीचे की तरफ है इसका फ्रीजर बॉक्स, जहाँ पे सॉरी फ्रिज बॉक्स, जहाँ पे आपको एक सेल्फ इजी स्लाइड के साथ मिलती है, जिसका मैक्सिमम कैपेसिटी आपको मिलती है 175 केजी, यानी 175 किलो वेट ये सहन कर सकता है। शेल्फें आपको मिलने वाली है यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन शेल्फें आपको टफन ग्लास मिलती है। यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा स्पेस मिल जाता है।
डोर की बात करें तो डोर में कुछ ऐसा इस तरह का आपको स्पेस मिलने वाला है, काफ़ी अच्छा स्पेस इसके डोर के अंदर भी मिलने वाला है। बॉटल गार्ड्स की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, जो डैमेज आसानी से नहीं होंगे। और साइडों से ये पूरा लेदर कोटिंग फिनिश के साथ आने वाला है, ये आप चेक कर सकते हैं। ये साइडों से भी ऐसा ही है और बैक साइड से इसके कोई जाली वगैरह कुछ नहीं है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन लुक्स के साथ आता है। यहाँ पे आपको डबल फ़ैन मिल जाता है, जहाँ पे आपको इसकी ब्रांडिंग भी मिलने वाली है twin cooling प्लस के साथ। एक फ़ैन यहाँ पे है और दूसरा फ़ैन नीचे की तरफ यहाँ पे आपको मिलने वाला है। साथ ही यहाँ पे एंटीबैक्टीरिया प्रोटेक्टर भी मिल जाता है। तो कुछ इस तरह का Samsung ने अपने इस refrigerator के अंदर आपको डिज़ाइन दिया है। अब हम बात करते हैं इसके अंदर मिलने वाले सारे फीचर्स की। तो फीचर्स की अगर हम बात करें तो सबसे मेन और हाईलाइटेड फीचर है इसका, वो है convertible five in one with twin cooling plus. सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि twin cooling प्लस होता क्या है। नॉर्मली refrigerator के अंदर आपको सिंगल इवेपोरेटर मिलता है, यानी कि जो बैक साइड में आपने पुराने फ्रिजों में देखा होगा कि जाली लगी होती थी, वो नॉर्मली एक ही होती है, बट इस refrigerator के अंदर आपको वो दो मिलने वाली है, फ्रीजर के लिए अलग और फ्रिज के लिए अलग, जिसकी वजह से आपको अलग अलग कूलिंग सिस्टम मिलता है और अलग अलग ही दोनों के कूलिंग फैन मिलते हैं, जिसकी वजह से आप इस refrigerator को अलग अलग पांच तरीकों से यूज कर सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो। वो पांच तरीके कौन कौन से हैं, आइए हम बात करते हैं। तो सबसे पहला मोड आपको जो इसके अंदर convertible मिलता है वो है आपका नॉर्मल मोड, जहां पे आपका जो फ्रीजर है वो एक फ्रीजर की तरह ही काम करेगा और जो आपका फ्रिज है वो नॉर्मल एक फ्रिज की तरह ही काम करता है। इसके लिए इसके अंदर जो आपका कंट्रोल पैनल बना हुआ है, इसके अंदर दोनों तरफ पे आपके लाइट रहेगी। जो फ्रीजर का टेम्परेचर है माइनस ट्वेंटी थ्री से लेके माइनस फिफ्टीन तक, वहां पे किसी भी एक टेम्परेचर पे लाइट रहेगी और जो फ्रिज की है वो सेवन डिग्री से एक डिग्री तक कहीं पे भी लाइट रहेगी। दूसरा मोड इसके अंदर आपको मिलता है एक्स्ट्रा फ्रिज मोड। मान लो अगर आपके refrigerator के अंदर जो फ्रिज वाला पार्ट है वो फुल हो गया, भर गया है, अब अगर आपको एक्स्ट्रा फ्रिज की नीड है तो अब आप इसके फ्रीजर वाले पार्ट को कन्वर्ट करके फ्रिज में बना सकते हो। इससे आपकी इलेक्ट्रिसिटी सेविंग भी होगी और आपको एक्स्ट्रा फ्रिज का स्पेस भी मिल जाएगा। तीसरा मोड इसके अंदर आपको मिलता है सीजनल मोड, जहां पे जब सर्दियां आ जाती हैं तब आपको आइस की ज़रूरत या फिर फ्रोजन आइटम आप उसके अंदर नहीं रखते, तब आप इसके जो फ्रीजर वाला बॉक्स है उसको ऑफ कर सकते हो और जो आपका फ्रिज है आप उसको ऑन रख सकते हो। इससे आपकी और भी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी सेविंग होगी। चौथा मोड आपको इसके अंदर मिल जाता है होम अलोन मोड, जहां पे आप इस refrigerator को सिंगल एक अकेले आदमी के लिए यूज कर सकते हो। उसके लिए आपने नीचे वाले पोर्शन को, जो फ्रिज वाला पोर्शन है उसको ऑफ कर सकते हो और जो फ्रीजर है उसको कन्वर्ट करके एक छोटा सा मिनी फ्रिज बना सकते हो, लगभग 185 लीटर के आसपास। तो ये एक सिंगल यूजर के लिए यानी कि होम अलोन मोड के लिए बेस्ट है। लास्ट मोड आपको इसके अंदर मिलता है वेकेशन मोड। मान लो घर पे अगर कोई भी नहीं है, सारी फैमिली बाहर है, और आपके जस्ट फ्रोजन आइटम इसके अंदर रखे हुए हैं, नीचे कुछ भी नहीं रखा, तब आप इसके फ्रिज वाले पार्ट को ऑफ कर सकते हैं और जो फ्रीज़र है उसको आप फ्रीज़र के जैसे ही छोड़ के जा सकते हैं। तो ये है इसके टोटल पाँच convertible five in one modes. इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया हुआ है, जिसको आप मेरे चैनल पे इस, इस जो कॉर्नर में मैंने लिंक दिया है, यहाँ से जाके आप इसका जो कंप्लीट पाँच Convertible modes हैं उनको आप जाके देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने इस refrigerator को चला के उसके बारे में डिटेल से बताया हुआ है। कुछ और अगर एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो जैसे कि यहाँ पे आपको Water Dispenser का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा और देखने में लगता है। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आपको बार-बार फ्रिज खोलने की ज़रूरत नहीं है ठंडा पानी निकालने के लिए, आप यहीं से गिलास को भर सकते हो और इसको लॉक भी कर सकते हो। यहाँ पे लॉक भी दिया गया है, लॉक अनलॉक दोनों कर सकते हो। लॉक भी यहाँ पे आपको मिलने वाला है, बड़े से हैंडल मिल जाते हैं। और यहाँ पे देखिए ये है इसका बॉक्स जो आपका Water Dispenser के लिए यूज़ होना है। इसके अंदर आप पानी डाल सकते हो 2.3 लीटर। इसको यहाँ से ओपन करना है इस तरह से, यहाँ पे पानी फिल कर देना है और दोबारा से इसको लगा देना है। फिर आप बाहर से ही इसके अंदर पानी को एक्सेस कर सकते हैं, बार-बार आपको फ्रिज खोलने की ज़रूरत नहीं है। इस refrigerator के जो अंदर जो आपको कंप्रेसर मिलता है वो है डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर, जिसकी लाइफ काफ़ी अच्छी होती है, वाइब्रेशंस काफ़ी कम होते हैं, जिसकी वजह से आप इस refrigerator को सिंगल बैटरी के इन्वर्टर पे यानी कि होम इन्वर्टर पे भी चला सकते हो। और स्टेबलाइजर वगैरह इसके ऊपर लगाने की जरूरत नहीं है। 100 वोट से लेकर 300 वोट ये अपने आप कंट्रोल करता है, कोई भी स्टेबलाइजर लगाने की जरूरत नहीं है आपको, बाहर से ही आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हम इसकी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन की बात करें तो वो है 347 यूनिट पर ईयर। पूरे एक साल के अंदर ये तीन यूनिट के करीब इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, यानी कि पर डे का अगर हम हिसाब लगाएँ तो लगभग एक यूनिट के आसपास ये इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा। इसी के साथ इसके अंदर आपको पीछे की तरफ एंटीबैक्टीरियल प्रोटेक्टर वहाँ पे मिलेगा, जिसका बेनिफिट ये है कि बैक्टीरिया वगैरह नहीं होंगे इस refrigerator के अंदर। यहाँ पे आपको जो आपके ज़्यादा चिलिंग वाले आइटम होते हैं उसके लिए एक एक्स्ट्रा स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आप जैसे फ़िश वगैरह या फिर नॉनवेज वगैरह है जिसको थोड़ी ज़्यादा फ्रोज़न जैसे हम करके रखते हैं तो वो आइटम आप यहाँ पे रख सकते हो। एक शेल्फ आपको इजी स्लाइड के साथ मिलने वाली है और यहाँ पे भी आपको नीचे की तरफ एक एक्स्ट्रा स्पेस मिल जाता है कुछ रखने के लिए, वेजिटेबल वगैरह। बड़ा सा आपको इसके अंदर वेजिटेबल बॉक्स भी मिलने वाला है, ये देखिए बड़ा सा इसके अंदर वेजिटेबल बॉक्स मिल जाता है, जहाँ पे आपको आइस क्यूब के लिए जो बॉक्स है वो भी यहीं पे रखा हुआ मिलेगा, जिसको आप लग, बाद में लगा सकते हो। तो टोटली ये सारे फीचर्स मिलते हैं। साथ ही इसके अंदर आपको आइस कूल पैड मिल जाता है, जिसका बेनिफिट ये है कि कई बार लाइट नहीं होती तो लगभग इसका 12 घंटे का बैकअप है। आप जो भी सामान इसके ऊपर रखोगे वो 12 घंटे तक आपका ठंडा ही रहेगा। दूसरा फ्रोस्ट फ्री refrigerator है, इसके अंदर कोई पानी वगैरह का झंझट नहीं है, ना ही कोई एक्स्ट्रा आइस का झंझट है। जैसे ही आप इसके अंदर बर्तन रखते हो आइस जमाने के लिए, उसके ऊपर कोई एक्स्ट्रा आइस नहीं जमेगी और ना ही वो चिपकेगा। जैसा रखोगे आप ऐसे ही उठा लोगे। ये टोटली फ्रॉस्ट फ्री है।
तो ये सारे के सारे कंप्लीट फीचर्स मिलते हैं। साथ ही एक और चीज़, इसकी जो ये गैस कट है, आप इसको निकाल के भी साफ करके आसानी से वापस लगा सकते हो। तो ये सारे कंप्लीट फीचर्स Samsung ने अपने इस 501 लीटर के 2024 के मॉडल के अंदर दिए हैं। तो कैसा लगा आपको ये Samsung का 501 लीटर का convertible 5 in 1 refrigerator with water dispenser? Comments में जरूर बताएं। प्राइस मैंने आपको इसका बता दिया है sixty seven thousand four hundred rupees का अभी आपको मिल जाएगा। परचेज लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं। इससे हमारे चैनल की हेल्प होगी। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नए प्रोडक्ट के नए Demo के साथ। तब तक नेक्स्ट टाइम के लिए ओके, टाटा, बाय बाय।